आज की हमारी जो recipe है वो शायद ही कोई ऐसा होगा जिसको ये बिल्कुल भी पसंद ना हो। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम जो recipe बना रहे हैं वो नींबू पानी की recipe है और गर्मियों की ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल recipe होती है। आज हम इसका पाउडर बना के तैयार करेंगे। इसे हम एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। और नींबू पानी पीना सबको बहुत पसंद होता है, लेकिन एक तो गर्मी में नींबू का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और दूसरा इसको बनाना भी बहुत थोड़ा टिपिकल लगता है। पहले नींबू को बहुत सारा रस निकालो, उसके बाद फिर चीनी मिलाओ तो सब आलस कर जाते हैं। लेकिन अगर आप ऐसा पाउडर बना के रख देंगे तो एक साल तक आप इसे बहुत ही आसानी से बनाकर पी सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम नींबू के पाउडर की recipe. इसको बनाने के लिए ये मैंने 500 ग्राम नींबू लिए हैं, एकदम फ्रेश वाले। सबसे पहले इनको अच्छे से वॉश कर लिया, फिर सूती कपड़े से इनको पोंछ लिया। तो नींबू जो आप लेंगे उसको बिल्कुल फ्रेश वाले ही लेना है। अब हम इसके दो दो पीस कर लेंगे। तो सारे नींबू के हम ऐसे पीस करके रख लेते हैं। तो सारे पीसेस बन के रेडी हो गए। अब एक बाउल लेंगे और फिर हम नींबू निकालने का जो होता है इसके अंदर रख के और निकालेंगे। और इससे क्या है कि पूरा अच्छे से नींबू का रस निकलता नहीं है, तो आप जहाँ तक हो वहाँ तक हाथ से ही निकालें। मैंने ये सारा नींबू का जो भी रस निकाला है हाथ से ही निकाला है। हाथ से निकालने से बहुत ही अच्छे से नींबू में जो भी रस होता है वो निकल जाता है। तो सारा नींबू का हमने रस निकाल लिया। अब एक छन्नी लेंगे, क्योंकि इसके अंदर सारे बीज आ गए थे, तो छन्नी लेंगे और इसको छान लेंगे। अब एक बड़ी थाली लेंगे और जो हमने रस निकाला था नींबू का वो एक कप के अंदर डाल देंगे। आप ग्लास, कटोरी किसी से भी नाप कर सकते हैं, लेकिन नाप करना बहुत ज़रूरी है। तो एक कप से थोड़ा सा खाली है। अब इसके अंदर जो हम चीनी मिलाएंगे, इसलिए हमने नाप किया था कि हमको चीनी और नींबू का बिल्कुल नाप परफेक्ट रखना है। तो जितना हमने नींबू का रस था उससे तिगुनी हमने इसके अंदर चीनी डाली है। तो जितना खाली था उतना ही हमने चीनी को भी खाली रखा। तो तीन कप मैंने इसके अंदर चीनी डाली। अब इन दोनों को मिक्स करेंगे। तो मिक्स हमको इतना ज़्यादा नहीं करना है कि बिल्कुल शक्कर नींबू के रस के अंदर मेल्ट हो जाए। हल्का हल्का सा हाथ से हम इसको मिक्स करेंगे और दाना बिल्कुल नज़र आना चाहिए। तो एक मिनट के अंदर ही ये मिक्स हो जाएगा आपस में। अब हम इसकी तीन या चार छोटी छोटी थालियाँ लेंगे और इसकी हल्की छोटी छोटी बिल्कुल बारीक बारीक परत बनाएंगे। तो इसको जो हम फैलाएंगे वो एकदम पापड़ जैसा पतला होना चाहिए। जितना मोटा आप रखेंगे उतना ज़्यादा इसको सूखने में प्रॉब्लम आएगी। तो मैं चार थाली के अंदर फैला रही हूँ इसको।
बिना गैस जलाए, बिना चाशनी बनाए हमने नींबू की shiknji को तैयार किया है। तो ये चार थाली के अंदर बिल्कुल पतली पतली पापड़ जैसी हमने इसकी परत को फैला दिया है और अब हम इसको दो दिन के लिए पंखे के नीचे रख देंगे। दो दिन और दो रात में ये जाके सूखेगा। तो दो दिन लगे पूरा इसको सूखने में। धूप में इसको बिल्कुल भी नहीं रखना है, ना इसको गर्म करना है, सिर्फ पंखे के नीचे ही रखना है। तो दो दिन ये अच्छे से बन के तैयार हो जाएगा। बिल्कुल भी इस ऊपर से गीला नहीं रहना चाहिए। अब हम एक पलटा लेंगे तीखा वाला और बीच में से हम इसको निकालना चालू करेंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाएगा ये। अभी इसके अंदर मॉइस्चर है तो हम इसको दो दिन के लिए और सुखाएंगे। अगर आप सीलिंग फैन, फैन के अंदर सुखाते हैं तो आपको टाइम लगेगा, क्योंकि मैंने ये छत के पंखे में ही सुखाया था। और अगर आप टेबल फैन के अंदर सुखाएंगे तो ये शायद जल्दी सूख सकता है, लेकिन मुझे पूरे इसको चार दिन लगे सुखाने में। दो दिन पहले और दो दिन फिर निकालने के बाद में, और तब जाके ये एकदम अच्छा सा ड्राई हो गया। तो अभी हम इसको दो दिन के लिए और रख देते हैं। लगातार पंखे को चलने देना है। अब ये चार दिन में बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो गया। देखिए आप आवाज़ सुन सकते हैं आप इसकी, एकदम सूख चुका है ये पाउडर। अब मिक्सर का एक जार लेंगे और इसके आधा हम इसके अंदर डाल देंगे पाउडर को, पूरा एक साथ नहीं डालना है। और इसको हम अच्छा सा बारीक पीस लेंगे। एक साल तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी कोई अचानक से मेहमान आ जाए तो जल्दी से हम इसे बना सकते हैं, या फिर कोई जेंट्स घर में रहते हैं तो वो भी बनाकर पी सकते हैं इसको। सुखाने में बस थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है हमको। तो देखिए अब पाउडर बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो गया। अब जो आधा बचा हुआ है वो भी हम इसके अंदर मिला देते हैं और फिर से हम मिक्सी को चला देंगे। तो सारा पाउडर बन गया है हमारा। एक मिनट मिक्सी चलाने से ही ये बहुत अच्छे से बन के तैयार हो जाता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब इसको हम किसी एयरटाइट डिब्बे के अंदर भर के रख देते हैं। अगर आप फ्रिज के अंदर नहीं रखेंगे तो भी ये एक साल तक चलेगा और अगर फ्रिज के अंदर रख देंगे तो भी कोई बात नहीं है।
अब इसको बनाते कैसे हैं ये देख लीजिए आप। तो ग्लास के अंदर बहुत सारी आइस क्यूब डालेंगे। गर्मी का सीज़न है तो बिना आइस क्यूब के कोई भी ठंडी चीज़ अच्छी नहीं लगती है। और उसके बाद फिर हम इसके अंदर छोटी एक चम्मच ये पाउडर डाल देंगे जो हमने अभी बनाया है। और उसके बाद ठंडा पानी डाल देंगे। हमारा नींबू पानी कितनी आसानी से बन के तैयार हो गया। और अगर आप shiknji बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर थोड़ा सा काला नमक और पिसा हुआ जीरा डाल दीजिए। तो कैसी लगी आपको बहुत ही आसानी से बनने वाले नींबू की शिकंजी के पाउडर की recipe? एक बार ज़रूर से बनाइएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। समर में ये सबके लिए बहुत ही useful recipe है। एक बार बनाकर रख देंगे तो पूरे साल के लिए आराम हो जाएगा और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.